गाइज अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा और हमने फाइनली अपनी वेबसाइट को खड़ा कर दिया। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पर जो पॉइंट आउट करना चाहता हूँ वो ये है कि अब हमारी वेबसाइट लाइव है इस डोमेन पर। अभी हमने डोमेन को इस आईपी एड्रेस से लिंक नहीं किया है, लेकिन जो आईपी एड्रेस है वो काइंड ऑफ आपका डोमेन का काम कर देता है। अगर आपको कोई फैंसी डोमेन खरीदना है तो आप खरीद सकते हैं, उसका खर्चा करीब लगता है दो सौ रुपये तो नहीं लगता है साल का। ये एक जुमला होता है, मैं आपको बताता हूँ। आप जैसे ही कंटिन्यू करोगे कार्ड को तो यहाँ पर ये आप लोगों को बताएगा कि करीब बारह सौ रुपये लगेंगे दो महीने के। अब ऐसा है, सॉरी दो साल के, नॉट दो महीने, दो साल के लगेंगे आपके बारह सौ रुपये। अब कुछ लोग जो है कहीं से कूपन वूपन लेके पहला साल फ्री करा लेते हैं, एक क्रेडिट कार्ड लगा के, मुझे वो सब नहीं पता, ठीक है। अगर आपको सेव करना है आप कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि ये वाली होस्टिंग ले लो और इनका एक साल फ्री हो जाता है अगर आई सी आई सी आई का या वाली कंपनी का या फिर एस बी आई का या फिर एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड लगा दो। तो मैंने कहा भाई देखो, मैं इतना इन सब चीज़ों पर रिसर्च नहीं करता हूँ कि कौन कब कौन सा डिस्काउंट दे रहा है। तो अगर मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक टाइम तक ही मिलता है डिस्काउंट भी, ठीक है, और सबको नहीं मिलता है। मुझे नहीं लगता कि फ्री में चीज़ें उपलब्ध होती हैं हर बार, तो मेरे हिसाब से ख़रीद लेना चाहिए अगर आपको फ्यूचर में कुछ करना है। और फ्यूचर में आप डेफिनेटली अगर पैसे कमाओगे उस डोमेन से तो क्यों ना दोगे यार आप छः सौ रुपये महीने के, सॉरी साल के, छः सौ रुपये महीने के भी नहीं साल के दे रहे हो आप, तो दिन के करीब दो रुपये दे रहे हो आप, ठीक है। तो उस हिसाब से देख लो आप इस चीज़ को। तो एनीवेज हम आगे बढ़ेंगे यहाँ पर और आगे बढ़ के हम लोग ये देखेंगे कि किस तरह से हम अपनी लाइफ को ईजी बना सकते हैं जब हम बहुत सारे सर्वर्स मैनेज कर रहे हैं। तो हम लोग देखेंगे कि किस तरह से फाइलज़िला को हम लोग यूज़ कर सकते हैं और किस तरह से फाइलज़िला की सहायता से हम लोग ऑटोमेटिकली फाइलज़िला खोल सकते हैं, अपना अपलोड वगैरह करके फाइलज़िला को बंद कर सकते हैं। हमने देखा था किस तरह एक कमांड में हम लोग अपने सर्वर के अंदर घुस जाते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर गिट बैश खोलूँ, आप लोग अपने स्टार्ट पे क्लिक करके और गिट बैश खोल लेना। मैं यहाँ पर अपने स्टार्ट पे क्लिक करके गिट बैश खोल रहा हूँ। गिट बैश या बैश लिखोगे तो आ जाएगा अगर आपने गिट इंस्टॉल किया मेरे साथ। तो जूम इन करूँगा इसको मैं, और ये करने के बाद आप लोग क्या करो कि यहाँ पर dollar O P M one करो। अब ये आपका तभी चलेगा जब आपने मुझे फॉलो किया है। फॉलो किया है का मतलब कि आपने ये playlist देखी है और आप ये वीडियोस को शुरू से देखते आ रहे हैं, इनमें जो मैंने बताया वीडियोस में वो आपने फॉलो किया है मेरे साथ, तभी आप लोग ये जो है कर पाएंगे। अब यहाँ पर मेरी एक मशीन खुली हुई है और यहाँ पर भी मशीन खुली हुई है, मैंने दो जगह खोल ली है। मैं एग्जिट करके एक जगह से बंद कर दूंगा। लेकिन क्या कोई ऐसा तरीका है कि मैं कमांड डालूँ और फाइलज़िला की ये वाली विंडो भी खुल जाए? तो अभी मैं क्या करूँगा कि ये जो फाइलज़िला की विंडो है इसको खोलने का आप लोगों को तरीका बताऊँगा। और ऑटोमेटिकली एक बात और बता दूँ कि ये डिस्कनेक्ट हो जाता है सर्वर से अगर आप लोगों ने कोई हरकत नहीं करी कुछ टाइम तक। अगर कुछ टाइम तक आपने हरकत नहीं करी तब आपका ये सर्वर ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो चलो अब ये देखते हैं यहाँ पर कि किस तरह से हम लोग अपने प्रोडक्शन एफटीपी सर्वर्स को एक लाइन में खोल सकते हैं। तो हमने बैश प्रोफाइल के बारे में देखा था और मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए कि बैश प्रोफाइल में उनको विम यूज़ करना नहीं आ रहा है, जबकि मैंने इतने अच्छे से बताया था विम यूज़ करना। बट कोई बात नहीं, आपको विम यूज़ करना नहीं आ रहा है ना, आप notepad dot bash underscore profile लिख दो। आप नोटपैड में लिखोगे तो आपका नोटपैड में खुल जाएगा, ठीक है। तो ऐसी बात नहीं है कि आपको विम में ही खोलना है, नोटपैड में भी आप लोग खोल सकते हो।
और यहाँ पर मैं इसको मैक्सिमाइज करूँगा और देखो यहाँ पर हमने ओ पी एम वन को ये डाला था और इससे पहले हमने किया था S S H copy I D. तो मैं एक कमेंट डालूंगा यहाँ पर, मैं लिखूंगा कि before this run S S H, just मैं आप लोगों को बार बार इसलिए बता रहा हूँ ताकि किसी के दिमाग में कोई कन्फ्यूजन ना रहे। और root at the rate of ये एंड एंटर पासवर्ड वंस, ये भी लिख दूंगा मैं। और मैं बैक टिक में डाल देता हूँ जो भी कमांड है मेरा, ताकि आपको पता चले कमांड क्या है, इंस्ट्रक्शन क्या है। अब देखो बिफोर this, और ये ये कमेंट मैंने कर रखा है, ये ये इससे कोई मतलब रहेगा नहीं इसको, ठीक है। तो आप ये मत सोचना कि ये कुछ एग्जीक्यूट होगा। जैसे इन्होंने लिखा है generated by Git for Windows, वैसे मैंने एक कमेंट लिख दिया है आप लोगों के लिए। तो अगर आप ये आईपी एड्रेस के लिए सेव करना चाहते हो, मशीन की मशीन के अंदर एस एस एच की इंस्टॉल करना चाहते हो, तो आप लिखो बिफोर this run ये and enter the password. After this your S S H will run automatically, will log in you automatically, ठीक है, समझ गए आप लोग। कंट्रोल एस से सेव करना मत भूलना। अब ये तो एस एस एच वाली बात हो गई, लेकिन अगर आप लोग फाइलजिला को, फाइलजिला या फिर open FileZilla, open FileZilla programmatically using, ठीक है, सिर्फ इतना लिखता प्रोग्रामेटिकली। अब देखो फाइलजिला में थोड़ी सी परेशानी होती है। मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ कि अगर आप लोग फाइलजिला को खोलना चाहते हो यूज़र नेम और पासवर्ड की मदद से, तब आप कैसे खोल सकते हो। तो देखो इसको भी मैं सेव कर देता हूँ, इसको हम बाद में खोल लेंगे, अभी इसको मैं बंद कर देता हूँ, नोटपैड जो खोला मैंने। मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ, मेरा फाइलजिला कहाँ इंस्टॉल्ड है। मेरा फाइलजिला इंस्टॉल्ड है slash C slash program files और I don't know, मुझे देखना पड़ेगा। तो जो है कभी कभी टाइम लग जाता है फाइलजिला कहाँ पर इंस्टॉल है ये देखने में, तो आपको ढूंढनी है FileZilla dot E X E file. ये FileZilla dot E X E file वो फाइल है कि इसको मैं कॉपी करूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं FileZilla dot E X E जो है उसको मैं यहाँ पर पेस्ट करूँ, ठीक है। तो मैं शिफ्ट इंसर्ट करूँगा, लेकिन जो पाथ होता है जो गिट बैश यूज़ करता है वो थोड़ा सा अलग होता है, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोगों को थोड़ी सी परेशानी होगी, ये फॉरवर्ड स्लैश यूज़ कर रहा है, विंडोज़ बैकवर्ड स्लैश यूज़ करता है, तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ। तो बेसिकली ये मेरा पाथ है, ठीक है, ये मेरा पाथ है। और अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, ये लिखने के बाद एंड दबा के slash FileZilla dot E X E अगर मैं ऐसे लिखूँ तो यहाँ पर क्या है कि ये स्पेस की वजह से मुझे प्रॉब्लम मिल रही है, ठीक है। तो अगर मैं ये ना करके इसको ऐसे कर दूँ, सिंगल कोट्स में कर दूँ, तो देखो मेरा फाइलजिला खुल जा रहा है, ठीक है। तो मुझे सिंगल कोट क्यों लगाने पड़े, मुझे सिंगल कोट इसलिए लगाने पड़े क्योंकि यहाँ पर स्पेस थी, ठीक है। अब मैंने ये प्रोग्राम जो है इस तरह से कॉल कर लिया। अब मैं इसको एक आर्ग्यूमेंट दूंगा, मैं कहूँगा एस एफ टी पी, और ये आप लोगों को लगेगा कि यार ये कैसे सीखूँ मैं, ये तो बहुत डरावना सा है। बस आप कॉपी पेस्ट करो अभी के लिए, और रूट लिखना है आपको, यूज़र नेम लिखना है, फिर पासवर्ड लिखना है।
और पासवर्ड लिखने के बाद आप लोगों को क्या करना, लिखना है एट द रेट जो भी आपका आईपी एड्रेस है। तो मेरा आईपी एड्रेस मशीन का क्या है, आ, ये है 139, ये देखो ये है मेरा आईपी एड्रेस। और मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा और पेस्ट करने के बाद यहाँ पर मैंने इसको ऐसे दे दिया। और अब मैं क्या एक्सपेक्ट करूँगा इससे कि ये खुल जाए, ठीक है। तो मैं इसको एंटर मारूंगा और मैं चाहूँगा कि मेरा ये मशीन खुल गई, देखो ये मशीन खुल गई। तो बेसिकली इस मशीन को खोलने का कमांड जो है वो मैंने जनरेट कर लिया। अब आप ये मत सोचना ये मैंने कैसे किया, देखो ये बैश की नॉलेज होनी चाहिए लिखने के लिए आपको। फिर फाइलजिला की डॉक्यूमेंटेशन कहती है कि FileZilla डॉट ई एक्स ई को आप ये आर्ग्यूमेंट देकर यूज़ कर सकते हो। तो मैंने जो FileZilla डॉट ई एक्स ई को है इसमें सिंगल कोट में इसलिए डाला क्योंकि इसके पाथ में स्पेसेस थी। फिर मैंने इसको एक आर्ग्यूमेंट दिया, ये जो था मेरा एस एफ टी पी, फिर यूज़र नेम मेरा रूट, पासवर्ड मेरा ये और मेरा at the rate server I P address, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लूँगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ ओ एफ, यानी कि open FileZilla for machine one, O F M one. और मैं कहूँगा कि ये बराबर हो जाए, मुझे एक्सपोर्ट का यूज़ करना पड़ेगा। एक्सपोर्ट से आप एक वेरिएबल के अंदर डाल सकते हो, क्योंकि मैं सिंगल कोट ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ, मैं डबल कोट के अंदर इसको डालूंगा। और ये चीज़ भी आपको हॉन्टिंग लग सकती है शुरू में कि यार ये चल क्या रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये 206 है, आप याद रखना ये 20 नहीं है, 206 है। यहाँ पर 6 भी कट गया है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको राइट क्लिक पेस्ट करूँगा, 206 लिखूँगा, डबल कोट बंद करूँगा और एंटर मार दूंगा। अब देखो मैंने ओ एफ एम वन के अंदर क्या डाल दिया, ये पूरा डाल दिया। अब मैं अगर dollar O F M one लिखूँगा तो ये देखो ये क्या करेगा, लिटरली इसको रन करने की कोशिश करेगा। तो मैं क्या करूँगा, ईवैल फंक्शन का यूज़ करूँगा। मैं कहूँगा eval dollar O F M one, ठीक है। मैं कुछ इस तरह से लिखूँगा और मैं ईवैल के बाद इसको दूंगा तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मैंने बहुत सारी नॉलेज एक ही वीडियो के अंदर डाल दी है और आपको इसके लिए बैश की जानकारी होनी चाहिए, सब होना चाहिए। तो आप लोग को अगर ये समझ में नहीं आ रहा है तो मैं कहूँगा कि आप लोग क्या करो, इसको कॉपी करो, ठीक है, एज अ टेम्पलेट कॉपी करो, कॉपी, और यहाँ पर वो जो नोटपैड वाला कमांड था उसको फिर से हम लोग रन करेंगे। बैश प्रोफाइल में आप लोग अपनी डाल दो, ठीक है। और बैश प्रोफाइल में उतनी बार डालो, जैसे 100 सर्वर हैं तो आप 100 सर्वर के लिए डाल दो बैश प्रोफाइल में, जैसे सर्वर 1, सर्वर 2। जैसे मेरा क्या है, अगर मेरा मान लो कोई मैंने वेबसाइट बनाई आई डिस्कस डॉट कॉम, तो मैं I D लिख दूंगा इसको, I D मतलब आई डिस्कस, या पूरा ही लिख दूंगा आई डिस्कस। तो मतलब आप लोग जो है इनका नाम रख सकते हो वेरिएबल का वैसे ही। तो ओ एफ एम वन का मतलब कि फाइलजिला खोल दो मशीन 1 का, और मैंने यहाँ पर डिटेल सेव कर रखी है। तो कंट्रोल एस मैं करूँगा, इसको बंद करूँगा और यहाँ पर गिट बैश एक दूसरा खोलूँगा, क्योंकि गिट बैश दूसरा क्यों खोल रहा हूँ, मैं देखना चाहता हूँ कि ये चल रहा है कि नहीं। तो मैं लिखूँगा eval dollar O F M one और ओ एफ एम वन जैसे ही मैं करूँगा, आप लोग यहाँ पर देखो मैं आ गया उस मशीन के अंदर, ठीक है, जो मैंने ये बनाई है अभी। तो मैं स्लैश करूँगा, लिखूँगा var W W W H T M L, देखो मैं यहाँ पर इस मशीन में आ गया हूँ और जैसे मैं यहाँ पर कंट्रोल सी कर दूंगा तो ये फाइलजिला भी बंद हो जाएगा। देखो तो ये ई वैल से आप लोग खोल सकते हो अपने फाइलजिला के इंस्टेंसेस। अब अगेन ये थोड़ा सा एडवांस्ड हो गया, अगर आप लोगों को बिल्कुल भी पहले प्रोग्रामिंग नहीं आती थी, आपने कंप्यूटर ज़्यादा नहीं चलाया, लिनक्स के साथ ज़्यादा काम नहीं किया है, तो ये थोड़ा सा मैं मानता हूँ थोड़ा सा एडवांस हो गया, लेकिन ये काम की चीज़ बहुत ज़्यादा है, बहुत काम आएगा आपके। क्यों काम आएगा? क्योंकि आप लोग के पास अगर पचास सर्वर आप मैनेज कर रहे हो, कितनों के पासवर्ड डालोगे आप, कितनों को आप अब ज़रा खुद ही सोचो, यहाँ पर आप लोग यूज़र आईडी पासवर्ड डालोगे तो कितना हेडेक होगा। क्या आप चाहोगे बार बार हर सर्वर की आईपी यूज़र नेम और पासवर्ड डालना? नहीं चाहोगे यार। तो मैंने अपने ज़िंदगी के काफ़ी साल जो है ऐसे बिताए हैं जहाँ पर मैं अपना ये जो होस्ट था ऐसे डालता था, यूज़र नेम यहाँ डालता था, पासवर्ड यहाँ डालता था। फिर मैंने सोचा कि यार इस चीज़ को क्या ऑटोमेट नहीं कर सकते, दिन में मैं जब भी काम करता हूँ तो कम से कम पाँच दस बार मैं खोल रहा हूँ सर्वर को, तो क्या मैं इस प्रोसेस को फास्ट नहीं कर सकता? ज़रा सोचो दिन के अगर आप लोगों ने मान लो एक मिनट भी बचा लिया, दो मिनट भी बचा लिया, और फिर प्रोडक्टिविटी भी कम हो जाती है आपकी घटिया काम करके पासवर्ड वगैरह डाल के, तो दो तीन मिनट आपके दिन के बचा लिए अगर आपने, तो ज़रा सोचो कि आप दस साल में कितने बचा लोगे। ऐसे देखो इस चीज़ को। तो यहाँ पर आप बहुत सारे सर्वर स्टैक कर सकते हो। जैसे मान लो मेरा एक और सर्वर होता तो मैं क्या करता, उसको यहाँ पर ऐसे लिख देता, ओ एफ एम टू कर देता उसको, और उसमें मैं क्या करता कि जो पासवर्ड है, यूज़र नेम तो मोस्टली रूट ही रहता मेरा, पासवर्ड जो है मान लो मेरा ये होता तो मैं चेंज कर देता, और आईपी एड्रेस भी यहाँ पर मैं चेंज कर देता। मान लो उसका वन फोर फोर पॉइंट ये पॉइंट ये पॉइंट ये मेरी आईपी है, ठीक है, तो मैं ऐसे डाल देता। और उसके बाद मैं ओ एफ एम टू को भी ऐसे यूज़ करता, सिमिलरली मैं उसको खोलता भी ऐसे ही, बस मुझे एक बार S S H copy I D डालना पड़ता, वो मैं डाल लेता मैनुअली एक बार, और पासवर्ड डाल के अपनी एस एस एच की इंस्टॉल कर लेता, और फिर O O P M one M two M three ये सब मैं कर लेता। तो ये सब चीज़ें आप जो है वो कर सकते हो। तो अभी मैं इस लाइन को हटा दूंगा कि मेरा सर्वर अभी वैलिड है नहीं, तो ये खुलेगा भी नहीं, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे कर दूंगा। तो बस एक चीज़ मुझे याद रखनी पड़ेगी ये करने के बाद कि मुझे लिखना है dollar O P M one अगर मैं खोलना चाहता हूँ मशीन, और मुझे लिखना है eval dollar O F M one अगर मैं खोलना चाहता हूँ अपना फाइलजिला, ठीक है। I hope कि मैंने आप लोगों को काफ़ी ईजी बना दिया होगा डिप्लॉयमेंट आप लोगों के लिए। और अगेन आप लोग मल्टीपल पी एच पी वेबसाइट्स भी होस्ट कर सकते हो एक सर्वर के अंदर, और उसको भी हम लोग आगे देख लेंगे। इसी सर्वर पे हम वापस आएंगे। और मैं इस सर्वर को एक्चुअली डिस्ट्रॉय करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे पैसे खा रहा है बहुत सारे, लेकिन मैं काम करता हूँ, मैं ये सर्वर जो है वो कुछ दिन के लिए आपकी प्रैक्टिस के लिए रख देता हूँ। तो जिन्होंने वीडियोस देखे हैं उन्हें पता है पासवर्ड क्या है, आईपी एड्रेस ये है। कम से कम दो तीन चार दिन के लिए मैं इस सर्वर को रखता हूँ आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए। एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ आप लोगों से कि प्लीज़ कुछ और मत करना, सिर्फ प्रैक्टिस करना, दूसरों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट मत करना। मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो कि कहते हैं कि यार सर्वर नहीं बना पा रहे हैं, डिजिटल का अकाउंट नहीं है, वो ये यूज़ कर सकते हैं। आप प्लीज़ यूज़ करना इसको, कुछ बर्बादी मत लगाना प्लीज़, ये मेरा हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है। वरना अगर आपने कुछ डिलीट डिलीट कर दिया है, सर्वर को मिसकॉन्फिगर कर दिया, तो दूसरे लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगी। और मैं इसको कुछ दिन तक रखूँगा और आप लोग प्रैक्टिस करो इससे। वीडियो अपलोड होने के कुछ दिन तक ये जो है रहने वाला है, तो कोई भी टेंशन आप लोगों को नहीं होने वाली, ठीक है। सो I hope कि आप लोग जो है इस चीज़ को समझेंगे और इस चीज़ को आप लोग फॉलो करेंगे, मेरी बात को मानेंगे आप लोग। और अगर आप लोगों ने पीएचपी की playlist एक्सेस नहीं करी है अभी तक तो इसको कर लेना। और I hope कि डिप्लॉयमेंट की जो चीज़ है वो आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी और आप लोग जो है एंजॉय करे होंगे इस वीडियो को। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। अगर आप लोगों ने एंजॉय किया तो इस वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ अगर हो सके तो इसको शेयर कर देना playlist को अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप ग्रुप पे, Facebook ग्रुप के, आपके दोस्तों का व्हाट्सएप ग्रुप होगा, आपके कॉलेज का, स्कूल का, या फिर अगर आप कहीं काम करते हैं तो वर्क ग्रुप होगा आप लोगों का, वहाँ पर आप लोग डाल सकते हैं पीएचपी की इस playlist को। मुझे बहुत हेल्प मिलेगी इस तरह के फ्री कोर्सेज बनाने में। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.